नीट पेपर गोटाले में पहली बार बड़ी कारवाई हुई है यह करवाई सीधे तोर पर इंटिये के उपर हुई है आपको बदा दे कि जिस संस्तान ने नीट की परिच्छा आयोजित की थी उस पर कारवाई हुई है उसके डीजी को बदल दिया गया है नए डीजी को पदभार दिया गया है नए डीजी ने आते ही सबसे पहले जो एक्स्टन लिया है उसके बाद खलवली मची हुई है यह आखीर एंटिये के उपर अब जो सवाल उठा आता उस सवाल के घेरे में जो है वो पुरुव जो डीजी रहे उन पर आरोप लगा दाग है कि उनके कारेकाल में इस तरह ही कलती हुई है इधर पेपर लिग से जुड़े मामले में लगतार बिहार और अन्य जगहों पर जो सेटर हैं जो मास्टर माइंड है उनकी खोज भी और उनके नए ने खुलासे हो रहे हैं पलिस जांच कर रही है और अब सरकार की जब सशि हठा दिया गया है सुबत्कमार सिख को दीजी पस से हटा दिया गया और अब जो चार्ज दिया गया है वह जो नयए डीजी हैं वह सिधे तोर पे अब एक्सम में दिखाई पड़ रहे हैं आपको बता दे कि उनके जो जो दीजी थे प्रदीप सिंह खरोला को नेसनल जुन को आयूत होने वाली नीट प्रवेस परिक्षा को विएस्थागित कर दिया है और इधर प्रदीप सिंग खरोला को जिम्मेवारी देटेद दी गई है और दूसरी तरह जो 23 जुन को परिक्षा होने वाली थी उसको भी रत कर दिया गया है सिक्षा विभाग ने NTA की हाला सुधारने और परिक्षा में पार दर्स्ता लाने के लिए साथ सदस्य कमीटी का भी गठन कर दिया गया है इदर इसरों के पुरुव चेर्मेन और आईटी कानपुर के पुरुव डारेक्टर के राधाक्रिशन कमीटी के सदस्त बनाए गया है आपको बता दे कि साथ सदस्य कमीटी में इसरों के पुरुव चीफ भी सामिल है इनके अलावा चीफ मिलकर NTA जैसी सस्ता जो है उसके अंदर जो बुनियादी जरूरते है जो बेसिक खामिया निकल के सामने आ रही है उसमें बदलाव करेंगे, समिक्षा करेंगे, सिक्षा गवा कि फजियत हुए और उसके बाद ये एक्सन हुआ है जाईर से बात है कि इस एक्सन को लेकर सबसे ज़्यादा जो राहत है वो बच्चों को मिलती हुई दिख रही है बच्चों को या उमीद है कि अब जो नए डीजी आ हैं वो नए सीरे से इस पूरे मामले को देखेंगे और आज जो तेइस जुन को होने वाली जो परिशा थी उसे अस्तगित कर दिया गया दूसरी तरफ डीजी के उपर एक्षन इधर पोल्टिकल घरानों में जिस तरीके से बयानबाजी चल रहा है एक्षन हो रहा है कायरवाई हो रही है उससे चात्रों को अब तक फिराल रहत नहीं मिला है नीट पेपर लिक मामले में परसासन के तरफ से भले ही अपराजियों के धर पकड़ शुरू हो गई है लेकिन चात्रों की जो डिमांड है वो अब तक हुआ है जो पिपर गड़बड़ी हुई है इसके दाग एंटीय पर से धूल जाएंगे क्या नरंद्र मोदी सरकार के तीसरे कारेकाल के कामकाज शुरू होने से पहले जो दाग लगा है वो धूलेंगे यह सवाल पुशे जा रहा है ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुढ़निया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुढ़निया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाय का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के सब अड़े अड़े आप क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पूर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined